नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से आप सभी लोगों के अपने यूट्यूब चैनल SARKARI MASTER पर। जैसे कि आप सब लोगों को मालूम है कि योगी आदित्यनाथ जी दोबारा से पावर में लौट आए हैं, मतलब दोबारा से उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं। ऐसे में लगातार जब से यूपी के रिजल्ट अनाउंस हुए हैं तब से जो छात्र शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं वो केवल एक ही बात को लेकर के परेशान हैं, जो शिक्षक भर्ती की बात सरकार अपने पहले शासनकाल में कर रही थी और जिसको लेकर के प्रारूप भी तैयार हो गया था। आप लोगों को मालूम है कि आचार संहिता अगर ना लगती तो आप लोगों को वैकेंसी देखने को मिल सकती थी। अब बहुत सारे लोग इस उम्मीद में बैठे हुए हैं कि नई सरकार तो बन गई है, ठीक है, तो कब तक शिक्षक भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जो है वो जारी हो सकता है, और अगर नोटिफिकेशन जारी होगा तो कुल मिलाकर के कितने पदों पर ये नोटिफिकेशन जो है वो आएगा। क्या सत्रह हज़ार पदों पर यह भर्ती आएगी या फिर इक्यावन हज़ार पदों पर आएगी? क्योंकि पिछली बार आप लोगों को मालूम है आचार संहिता ना लगती तो अब तक आप लोगों को जो फॉर्म है उसके देखने को मिल जाते और परीक्षा भी बहुत जल्द करा ली जाती। बट आचार संहिता लगने की वजह से जो नई शिक्षक भर्ती की सरकार बात कर रही थी उस पर ग्रहण लग जाता है। और खुशी की बात यह है कि दोबारा से योगी आदित्यनाथ जी आए हैं, ऐसे में ये बात तो बिल्कुल कंफर्म है कि नई शिक्षक भर्ती देखने को मिलेगी। अब बहुत सारे लोग इस बात को लेकर के ही बार बार सवाल कर रहे हैं, सर भर्ती तो आएगी, ठीक है, ये बात क्लियर है, बट कितने पदों पर आएगी, क्या सत्रह हज़ार पदों पर ही आएगी क्या इक्यावन हज़ार इक्यावन हज़ार पदों पर आएगी? तो देखिए ये बात मैं क्लियर कर दूं आप लोगों को कि जो नई शिक्षक भर्ती है वो आप लोगों की अभी केवल और केवल सत्रह हज़ार पदों पर ही आएगी। इसके पीछे रीज़न क्या है अब मैं आपको बता दूं। बहुत सारे लोग ये भी कह रहे हैं कि जब सरकार के पास में रिक्त पद हैं तो ऐसे में सरकार एक साथ में इक्यावन हज़ार पदों पर भर्ती क्यों नहीं कर दे रही है। देखिए आप लोगों ने जो शिक्षा मंत्री थे पहले वाले, ठीक है, अभी कौन बनेगा अभी कुछ पता नहीं है, जो पहले शिक्षा मंत्री जी थे उन्होंने साफ साफ कहा था कि जो शिक्षक भर्ती होती है वो छात्र और शिक्षकों के अनुपात को देखते हुए की जाती है। अभी अगर वर्तमान समय में बात करें तो सरकार के पास में सत्रह हज़ार कुल मिलाकर के वैकेंसी हैं, सत्रह हज़ार प्राइमरी टीचर्स की वैकेंसी इसके पास में है। तो अभी जो आप लोगों को नई शिक्षक भर्ती देखने को मिलेगी तो इक्यावन हज़ार पदों पर नहीं, ये शिक्षक भर्ती केवल और केवल आप लोगों को सत्रह हज़ार पदों पर देखने को मिलेगी, ठीक है। और यहाँ पर जो न्यूज़पेपर में खबर निकल रही है कि सैंतीस हज़ार पद भरे जाएंगे, तो ये सैंतीस हज़ार पद जो है ना, ये आप लोगों के प्राइमरी के नहीं है, इसमें और भी विभिन्न विभिन्न पद हैं। यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ कि बहुत सारे लोग इस बात को लेकर के भी कह रहे हैं कि सर सत्रह हज़ार आएंगे, सैंतीस हज़ार आएंगे, इक्यावन हज़ार आएंगे। तो देखिए पदों की संख्या जो है अपनी वाली भर्ती जो है ना वो केवल और केवल सत्रह हज़ार है, जिसमें प्राथमिक शिक्षक भर्ती है। तो प्राथमिक शिक्षक भर्ती के केवल और केवल सत्रह हज़ार पद ही जो है वो देखने को मिलेंगे, ठीक है।
तो यहाँ पर जो पदों की संख्या है बहुत ज़्यादा कम है। तो ऐसे में मैं आपसे यही कहूँगा कि देखिए तैयारी में लग जाइएगा आप लोग, क्योंकि इसमें जो नंबर ऑफ वैकेंसी है बहुत ही ज़्यादा कम है। देखिए अब बहुत सारे लोग एक बात और पूछ रहे हैं कि सर इसका नोटिफिकेशन कब तक आएगा। देखिए अभी मार्च का महीना चल रहा है और जैसे कि आप सब लोगों को मालूम है और मुख्यमंत्री साहब ने अपने भाषणों में भी कई बार इस बात का जिक्र किया कि जैसे ही अगर सरकार बनती है, जो कि बन गई है, ठीक है, पहले मंत्रिमंडल की बैठक के बाद में ही नई भर्तियों को लेकर के प्रक्रिया स्टार्ट कर दी जाएगी, क्योंकि अब योगी सरकार कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहती है। आप लोगों को पता है 2024 में दोबारा से इलेक्शन होने वाले हैं, वो फिलहाल लोकसभा के इलेक्शन होंगे, बट लोकसभा के इलेक्शन को ध्यान में रखते हुए योगी सरकार अब जो काम है ना वो काफ़ी ज़्यादा स्पीड में करेगी। आप लोग देख सकते हो अभी जो है ना कि मुख्यमंत्री के पद की शपथ भी नहीं ले पाए हैं योगी आदित्यनाथ जी, बट उससे पहले ही न्यूज़पेपर वगैरह में ये खबरें आने लगी हैं और इस तरीके की बातें भी चल रही हैं कि बहुत जल्द आप लोगों को भर्तियों की भरमार देखने को मिलेगी, ठीक है। तो शिक्षक भर्ती सत्रह हज़ार पदों पर ही आएगी। अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो भाई अभी से मेहनत करनी होगी, ठीक है। और कुल मिलाकर के अगर हम नोटिफिकेशन की बात करें तो अप्रैल या मई के लास्ट, मई के प्रथम सप्ताह में देखने को मिल सकता है। और पेपर की बात करें तो पेपर जो है ना आप लोगों का अगस्त या सितंबर में हो सकता है। तो आप लोगों के पास में बहुत ही कम समय बचा हुआ है। ऐसे में अगर आप सफलता पाना चाहते हो तो देखिएगा शिक्षक भर्ती में अगर आपको जॉब चाहिए तो तीन सब्जेक्ट आप बहुत तगड़े कर लो। तीन कौन कौन से, एक तो जीएस और करंट अफेयर्स हो गया, ठीक है, जो कि पचपन नंबर कवर करता है आप लोगों का। जीएस और करंट अफेयर्स आपका पचपन नंबर कवर करता है। इसके अलावा जो दूसरा सब्जेक्ट है वो है आप लोगों का मैथ्स, और तीसरा सब्जेक्ट जो है वो कौन सा है, वो है आप लोगों का शिक्षण कौशल, बाल विकास और चाइल्ड पैडागॉजी। कुल मिलाकर के अगर हम बात करें तो एक सौ पाँच नंबर के यहाँ पर जो तीन या चार सब्जेक्ट है ना वहाँ से आता है। और अगर आप हिंदी भी कवर कर ले तो आप लोगों के ये कुल मिलाकर के एक सौ पच्चीस नंबर बन जाते हैं आउट ऑफ वन फिफ्टी। तो आप लोग अगर जीएस और करंट अफेयर्स को नहीं पढ़ रहे हो तो दिक्कत देखने को मिल सकती है। तो जीएस और करंट अफेयर्स पे फोकस कर लीजिएगा। इसके अलावा आप लोगों को बता दें कि जीएस को लेकर के मार्केट में कोई भी ऐसी किताब नहीं है जिससे आप अगर तैयारी करना चाहो तो आप पूरी तैयारी कर सकते हो। तो इसके लिए हमारी पूरी टीम ने एक किताब जो है वो लॉन्च की है, आप यहाँ पे देख सकते हो, जो कि खासतौर पर सुपर टेट को ध्यान में रख करके बनाई गई है, ठीक है। यह किताब है चाणक्य सीरीज है, और ये चाणक्य सीरीज क्या है मैं आप लोगों को बता दूं। ये चाणक्य सीरीज वो है जैसे उत्तर प्रदेश में अब तक जितनी परीक्षा हुई है ग्रुप सी लेवल तक की, ग्रुप सी लेवल के जितने भी परीक्षा हो चुकी हैं उनमें सबसे ज़्यादा रिपीटेड क्वेश्चन, ठीक है, वो आपको इसमें मिलेंगे। एस सी ई आर टी पर बेस्ड क्वेश्चन आपको मिलेंगे, N C E R T पर बेस्ड क्वेश्चन आपको मिलेंगे। इसके अलावा जो यूपी के जो टेट एग्जाम होते हैं जूनियर लेवल के, जिसमें जीएस पूछी जाती थी, तो वो भी प्रश्न आप लोगों को यहाँ पे मिलेंगे। ऐसी मार्केट में कोई भी बुक नहीं है जो खास तौर पे सुपर टेट के लिए जीएस के लिए बनाई गई हो। तो अगर आप चाहें तो इस किताब से तैयारी कर सकते हैं। इस किताब को मैं बता दूं काफ़ी बच्चे पसंद कर रहे हैं और ये बेस्ट सेलर बन चुकी है, ठीक है। ये जो बुक है ना हमारी बेस्ट सेलर बन चुकी है और इसको लेकर के काफ़ी ज़्यादा डिमांड है और इस डिमांड को हम पूरा भी नहीं कर पा रहे हैं। आपको मैं दिखाता हूँ कि बहुत सारे छात्र हैं जिन्होंने इस किताब को लिया और उसके बाद में उनका रेस्पॉन्स जो है वो माइंड ब्लोइंग है और मैं काफ़ी ज़्यादा खुश हूँ कि आप लोगों का इतना अच्छा रेस्पॉन्स आ रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हो तमाम ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि इस किताब से स्टडी कर रहे हैं और उन्होंने बहुत अच्छा रिव्यू दिया है, ठीक है। तो अगर आप चाहें जीएस सेक्शन को लेकर के अगर आप प्रॉब्लम फेस करते हैं तो एक बार इस किताब को ज़रूर पढ़िएगा। इस किताब को ऑर्डर करना है आप लोगों को तो आप इस नंबर पर चौरानवे छप्पन अट्ठानवे सत्तानवे पर जो है वो फाइव थाउजेंड सीरीज लिख करके आप हमको भेज दीजिए। आप अगर पीडीएफ फॉर्मेट भी चाहते हैं या फिर आप अपने घर मंगाना चाहते हैं, दोनों ही फैसिलिटीज़ आपके लिए उपलब्ध हैं, ठीक है। आपको पेमेंट की डिटेल्स आप जब इस नंबर पे व्हाट्सएप करेंगे अपने नाम के साथ में फाइव थाउजेंड सीरीज लिख करके आपको पेमेंट की डिटेल्स भेज दी जाएगी। तो आप लोग तैयारी में लगे रहो और अगर आपको सफलता पानी है तो भाई एक बात याद रखना, जीएस और करंट अफेयर्स जिनका अच्छा है उन्हीं का सिलेक्शन होता है। और अगर आप ये पाँच हज़ार प्रश्न नहीं तैयार कर पाते हो ना तो अपने आप को तैयारी से दूर कर लो और ये मान लो कि आपका सिलेक्शन नहीं होगा। आपको भले ही मेरी बात है बुरी लग रही, बट रियलिटी यही है। मेरे साथ में जो उनहत्तर हज़ार शिक्षक।